हाई दोस्तों कैसे हैं आप मैं बालमकी गिरिस्वाद करता हूँ आपका अपने बालमकी जी यूटुब चालमें और इस वीडियो में मैं आपको 200 मेगापिक्सल वाले स्मार्टफॉन के बारे मताऊंगा जी हाँ दोस्तों आजकल के आपको एक फोटोग्राफी में और आजक और आप भी कोई ऐसा स्मार्टफॉन करेना चाहते हैं जिसके अंदर 200 मेगापिक्सल को या फिर आपको एक बढ़िया फोटोग्राफी और वीडियो के लिए कोई भी मोबाइल चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट देखते रहे हैं इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा स्मार्टफॉन ताहूंगा इन चारों के अंदर से जो कि आप खरी सकते हैं और आपको निरास नहीं करेगा तो इस वीडियो को पुरा देखते रहे हैं रियलमी के इस फोन के साथ 200 मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा आठ मेगा पिक्सल का अल्टरा वाइड और दो मेगा पिक्सल का मैक्रो सेंसर मिलता है और आपको इस फोन में प्रॉंट में 32 मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है और इसका जो बैक कबर है वो जीगन लेदर का है मसले एक premium feeling आएगी और इसका design और look ही बहुत बढ़िया है और ये 200 Megapixel के साथ आने वाला और ये 200 Megapixel के साथ आने वाला बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन इस फोन में आपको 200 Megapixel का primary camera से ऐसा मिलता है और 13 Megapixel का ultra wide और 2 Megapixel का macro sensor मिलता है इस फोन की charging के बाद की दिए तो 180 Watt की fast charging है और इस फोन में आपको 32 Megapixel का front 64 camera मिलता है ये फोन overall बहुत ही मस लिक्टा 3D curve display के साथ इसे आप सबसे दमदार camera वाला phone कह सकते हैं इसके साथ आपको 200 Megapixel का ISO cell HP2 sensor मिलता है सेमसिंग गलक्सी S23 Ultra में 12 Megapixel का ultra wide और 2 अन लेंस 10-10 Megapixel के फोन में आपको 12 Megapixel का front camera मिलता है और ये स्मार्टफोन अपने loop डिजाइन और ये सेमसिंग की और से आने वाला एक फ्लक्सी स्मार्टफोन है अगर आपके पास पैसा हो तो आप इसी स्मार्टफोन को खरी दिएगा यह जो इस प्लक्सी आप इस वीडियो में देख रहे हैं वह है रेड्मी नोट 12 प्रो प्लस 5G इसका इतना वड़ा नाम है यहां दोस्तों इस फोन के अंदर आपको बैक में क्यांट और आपको शोला मेगा तुक्सल का प्रट में मिलेगा और इसके जो बैक में केमरा है वह ओ आई-एस के सपोर्ट के साथ आता है तो आप इस फोन को भी देख सकते हैं तो आई होब आप लोगों को यह वीडियो पसंद आजिए और वीडियो पसंद आजिए और वी झाल को यह वीडियो